हेलो एंड welcome दोस्तों, welcome to cook and blog with Anjali. तो गाइस हमने स्टार्ट की है अपने चैनल पर चटनी की सीरीज़, जो कि हमारी जिसमें फ़र्स्ट रेसिपी हो गई थी अमरूद की चटनी, और नेक्स्ट हमारी रेसिपी बनने जा रही है आज रेड बेल पेपर की चटनी। जी हाँ, ये रेड बेल पेपर बहुत ही फ्लेवरफुल होता है और न्यूट्रिशन वैल्यूज़ तो इसमें होती ही हैं। तो आप ज़रा इस रेसिपी को देखिए और ज़रूर ट्राई करके देखना। तो ज़्यादा देरी नहीं करते और जल्दी से स्टार्ट करते हैं ये बहुत ही फ्लेवरफुल रेड बेल पेपर की चटनी। तो चलिए इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा सामान नहीं चाहिए। तो सबसे पहले क्या क्या सामान चाहिए वो दिखा देती हूँ मैं आपको। तो पहले उसको देख लेते हैं, उसके बाद रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सो, मैंने यहाँ पे ले लिया बहुत ही फ्रेश सर रेड बेल पेपर, यानी कि लाल शिमला मिर्च। यहाँ पे मैंने एक ली है क्योंकि धनिया भी सीज़न में बहुत सारा है तो बहुत आ रहा है धनिया मार्केट में, इसलिए मैंने धनिया भी ले लिया है। और साथ में ये वाली लाल मिर्च भी बहुत है मार्केट के अंदर अवेलेबल, तो मैंने इसको भी यूज़ किया है। यहाँ पे कोई भी किसी भी तरह की हम मिर्च ले सकते हैं। और साथ में लहसुन की कलियाँ और नींबू। तो सबसे पहले हम शिमला मिर्च और अगर हम ये वाली मिर्ची ले रहे हैं तो साथ में ही भून रहे हैं, जिससे कि फ्लेवर और भी बढ़ जाए। तो मैं मिर्ची को भी साथ में ही भून रही हूँ। तो अभी हम दोनों ही चीज़ों को अच्छे से जैसे बैंगन भूनते हैं इस तरीके से गैस के ऊपर रख के भून लेती हूँ। भूनने के बाद हमें इसका उतारना है छिलका, तो चारों तरफ से अच्छे से भून लेना है मिर्ची को भी और शिमला मिर्च को भी। क्योंकि मैं यहाँ धनिया ले रही हूँ तो हमारी चटनी में थोड़ा ग्रीन कलर आएगा। अगर आपको ग्रीन कलर नहीं चाहिए, रेड कलर चाहिए तो आप धनिया बहुत कम ले सकते हो। तो गाइस देखिए हमारी इस तरीके से ये मिर्ची भी भुन गई है और लाल मिर्च भी हमारी भुन गई है। तो मैंने इसको थोड़ा सा ना इसके ऊपर पानी डाल के हल्का सा वॉश कर लिया था, जिसका ईजीली छिलका रिमूव हो गया था। इसे ठंडी भी हो गई थी और छिलका भी रिमूव हो गया था। तो और उसके बाद इसको इस तरीके से मैंने पील कर लिया है। सो, अब क्या करना है, हमारा ये अच्छे से छिलका रिमूव हो जाने के बाद इसके बीज निकाल लेंगे, क्योंकि बीज कुछ अच्छे नहीं लगते हैं फ्लेवर में। तो बीज को निकाल के अलग कर दिया और डंठल निकाल दिया और इसके चॉप करके इसको डाल दिया, क्योंकि एकदम पल्पी है तो बड़े बहुत अच्छे से पीसेगी। इसको डाल के हम अब डाल देंगे अपने बाकी की सारी चीज़ें जो भी हमें डालना है। अगर इसको कुंडी में बनाएंगे तो गाइस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, लेकिन मैं तो मिक्सी में ही बनाती हूँ, मेरे पास सिलबट्टा तो है नहीं, तो मैं इसी तरीके से बना रही हूँ। और मेरा सॉल्ट निकाल रही थी, बार बार अटक रहा था। ये यहाँ पे मैं डाल देती हूँ इसमें सॉल्ट फ्लेवर के जितना जो जितना खाता है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कच्चा जीरा डाला है। अब ये हमारी चटनी पिस गई है। पिसने के बाद हमारा अभी इसमें नींबू डालना रहता था, तो सबसे पहले मैं इसको जार में निकाल लेती हूँ, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया था धनिया बहुत डोमिनेटिंग होता है, अपना कलर कर देता है जिस भी चीज़ में हम डालते हैं। तो धनिया डालने की वजह से ये थोड़ी ग्रीन बनी है। अगर आपको इसका रेड कलर चाहिए तो इसमें धनिया कम डालिएगा या स्किप ही कर सकते हो। तो आप उसमें ज़रा सा प्याज डाल सकते हो, धनिया नहीं डाल रहे तो। तो उससे जो है ना ग्रीन कलर नहीं आएगा, रेड बनेगी एकदम। यहाँ अभी मैंने इसमें नींबू डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। तो ये हमारी थोड़ी सी tangy, थोड़ी सी spicy हमारी बढ़िया सी चटनी बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। और इसको आप अपने रोटी, पराठा, किसी भी चीज़ के साथ बढ़िया से इंजॉय कीजिएगा। तो चलिए गाइस, रेसिपी हमारी रेडी रेडी। तो गाइज़ यहाँ पे हमारी रेसिपी बनके तैयार हो गई है। ये चटनी, ये दिखती तो है धनिया की चटनी जैसी और फ्लेवर है बिल्कुल अलग। तो आप भी अपने घर में बनाइए और सबको सरप्राइज़ कर दीजिए कि लग तो रही है धनिया की, लेकिन पता नहीं इसमें क्या अलग सा फ्लेवर है, क्योंकि बहुत ही एक अलग ही पंच लगेगा इसका जो हमने इसमें लाल शिमला मिर्च डाली है। ये बहुत ही फ्लेवरफुल होती है लाल शिमला मिर्च, वैसे भी बहुत सारी रेसिपीज़ में यूज़ होती है। आगे मैं जब भी आपको ग्रेवी की वीडियोस शेयर करूँगी तब भी इसका यूज़ दिखाऊँगी। तो आज ये हमारी सेकंड चटनी की रेसिपी ये हो गई है गाइस। होप आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करना, कमेंट करना, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। Okay bye.